नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है DriveWithSidhant चैनल के एक नए एपिसोड पे। और आज का हमारा ये जो एपिसोड होगा वो होगा बेसिकली बिगनर्स के लिए, जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि how to change gear perfectly. ये जो वर्ड मैं PERFECTLY यूज कर रहा हूँ वो इसलिए क्योंकि गियर तो कोई भी डाल लेता है, लेकिन एक परफेक्ट गियर डालने का सिस्टम कैसा होता है। जब आप एक न्यू बिगनर हैं, आपको गियर डालने में बहुत दिक्कत आती है। जैसे आप ये भूल जाते हैं कि आपको फर्स्ट गियर कैसे डालना है, कब डालना है। आप गियर चेंज करते हैं तो आप नीचे गियर नॉब की ओर देखने लग जाते हैं कार छोड़ के। तो ये सब चीज़ों के ऊपर भी मैं छोटी सी टिप्स दूंगा। बेसिकली सबसे मेन ज़रूरी जो मैं आपको समझाऊंगा कि किसी भी कार में आप बैठेंगे नेक्स्ट टाइम तो आपको गियर डालने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप किसी की भी कार चला रहे हैं, अपनी, अपने फ्रेंड, अपने रिलेटिव की, तो आपको गियर पे देखने की ज़रूरत बेसिकली नहीं पड़ेगी। एक मेमोरी में एक टिप बताऊंगा, वो थोड़ा सा याद कर लीजिए। आपको लॉन्ग टर्म में 10-12 साल चलाने के बाद अपनी कार में गियर बॉक्स चेंज कराने की ज़रूरत नहीं आएगी। कभी किसी जगह पे आप टर्न कर रहे हैं, बिजी रोड पे हैं, पैनिक सिचुएशन में, उस टाइम पे आपका गियर अटकेगा नहीं। कभी कभी लोग कहते हैं यार मेरा फर्स्ट गियर नहीं पड़ रहा था, तो वो जो परफेक्ट तरीका है डालने का, उसके बाद ये दिक्कतें आपको कभी नहीं आएंगी। तो जिसने अभी तक चैनल को लाइक नहीं किया है, please like share and subscribe कर लीजिए और पूरा देखिएगा वीडियो को, ताकि आपको भी अगर मतलब कुछ कंफ्यूजन है तो वो क्लियर हो जाएगा। मैं डायरेक्टली चलता हूँ गियर नॉब की ओर। तो फ्रेंड बेसिकली जब मैं बात करता हूँ गियर नॉब की, तो मोस्टली कार्स में 80% जो कार्स हैं उसमें गियर आपको ऐसी दिखेगा कि first, second, third, fourth, fifth and reverse. अब किसी किसी कार में फ्रेंड सिक्स्थ गियर आ गया है तो यहाँ पे सिक्स्थ होता है और रिवर्स या तो एकदम लास्ट में होता है या फिर यहाँ पे ऊपर होता है। तो कार का जो गियर का सिस्टम है वो आपको समझना पड़ेगा एक बारी। आपकी कार है, आपको ये याद होगा, आप किसी और फ्रेंड की कार में बैठते हैं तो ये इसको गियर चार्ट बोलते हैं। इसको आप देख लीजिए। बेसिकली ये ड्राइवर्स को असिस्ट करने के लिए होता है कि आपको देखते ही समझ में आ जाए अच्छा मेरे गियर कहाँ पे पड़ रहे हैं। इसमें फ्रेंड कुछ मैं एक बार कार ऑफ कर देता हूँ ताकि मैं आपको समझाऊंगा तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। जब भी आपको फ्रेंड कार में बैठेंगे, यूजुअली आपकी कार न्यूट्रल में होगी जब आप कार स्टार्ट करते हैं, तो ये पता होता है, तरीका होता है कार को पता करने का कि ये पूरा टू एंड फ्रो मूव कर रहा है। बेसिकली ये जो पॉइंट है, मिडल पॉइंट, ये न्यूट्रल होता है। जब आपका गियर इस पोजीशन में है तो आपकी कार स्टार्ट हो सकती है, चाहे आपने रेस दें या कुछ करें, आपकी कार मूवमेंट नहीं करेगी, आप आगे नहीं बढ़ेंगे। फर्स्ट गियर कार को पिकअप करने के लिए होता है। इनिशियल जो टॉर्क मिलता है वो सबसे ज़्यादा फर्स्ट गियर में आता है। वंस आप कार को थोड़ा सा चलाना स्टार्ट करते हैं आपको सेकंड गियर डालना पड़ता है, then third, then fourth, then fifth. Fifth आपका टॉप गियर होता है। फ्रेंड इसमें मैं बता दूं सबसे ज़्यादा मूवमेंट होता है फर्स्ट होता है, क्योंकि कार को आपको पिक करने का स्टार्ट करना होता है तो आप फर्स्ट गियर डालते हैं। लेकिन जो सबसे ज़्यादा यूज़ में गियर आते हैं वो सेकंड और थर्ड होते हैं। फर्स्ट से जैसे ही आप चलना स्टार्ट करते हैं आप अपनी कार को सेकंड गियर में कर लेते हैं। थोड़ी बहुत स्पीड बढ़ाते हैं तो आप अपने आप को थर्ड में लेके जाते हैं, लेकिन अगर कुछ भी ब्रेक लेना है या स्पीड ब्रेकर आता है तो आप यूजुअली सेकंड में जाते हैं। तो सेकंड एंड थर्ड के बीच में काफ़ी टू एंड फ्रो मूवमेंट होता है। फोर्थ गियर जब थोड़ा सा अच्छा मोमेंटम कैरी हो जाता है तब आप डालते हैं, और फिफ्थ गियर टॉप गियर होता है, इसलिए सबसे लास्ट में आप डालते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम अगर डिस्कस करेंगे तो फर्स्ट गियर कैसे डालना होता है, तो देखिए ये नीचे आप आदत बना लिए, क्लच, ब्रेक एंड रेस। तो फ्रेंड हमेशा ये चीज़ ध्यान रखेंगे कि गड़बड़ जो होती है वो लोग यहीं पे करते हैं। कभी आपको क्लच और रेस दोनों साथ में नहीं देने हैं। क्लच का अपना पर्पस है कि क्लच दबा के आपको गियर चेंज करना होता है और रेस दे के आपको कार को आगे बढ़ाना है। तो ऐसा कंडीशन कभी नहीं आएगी कि आपको क्लच दबा के रखना है और आप रेस देते रहें, तो अननेसेसरी का आरपीएम आपका शूट करेगा, आपकी कार आवाज करेगी, लेकिन कार कोई आगे नहीं जाएगी। तो ये हैबिट बना लीजिए कि जब क्लच दबाना है तब रेस देने का कोई मतलब नहीं है। मैं ये बंद कार में कर रहा हूँ इसलिए, नहीं तो अभी यहाँ पे सिर्फ रेस आ रही होती है और कुछ नहीं होता। अब फ्रेंड आपको ध्यान देना है, जैसे ही आपने फर्स्ट क्लच दबाया, फर्स्ट गियर डाला, जब आप इसे छोड़ेंगे तब आप रेस देना स्टार्ट करेंगे। तो ये आपको फर्स्ट पॉइंट हमेशा ध्यान रखना है। अब मैं दिखाता हूँ आपको, क्लच मैंने दबा लिया है, मैंने फर्स्ट गियर डाला। अब देखिए जैसे ही मैंने इस पे किया, इसके दो तीन तरीके होते हैं। कोई इसको ऐसे पकड़ता है, कोई ऐसे करता है, आपके ऊपर है आप इसको कैसे लेंगे। लेकिन जो बेस्ट तरीका होता है वो आपका ये पाम है, इसका फुल, फुल यूज करिए, इसको ऐसे प्रेस करिए, ये इस टाइम पे सेंटर पोजीशन में इसको पूरा लेफ्ट में करके और आगे कर दीजिए। ये मैं करता हूँ फॉलो, मेरे को इससे कोई दिक्कत नहीं आती, कभी मेरा क्लच अटकता नहीं है या मेरा गियर बॉक्स कहीं पे बीच में अटकता नहीं है। तो ये हमारा फर्स्ट गियर डालने का तरीका है, मैं आपको फिर दिखा देता हूँ। मैं क्लच दबाता हूँ, ऐसे करके ऊपर डाल देता हूँ, एकदम एंड तक गए, ऊपर डाला, ये हो गया मेरा फर्स्ट गियर। इसी को क्लच दबाया, ऐसे देखिए मैंने ऐसे करा क्योंकि मेरे को साइड में रखना है उसको, और नीचे ले आया, ये हो गया मेरा सेकंड गियर। अब फ्रेंड ये आपके हाथ में है, आप इसको एक अंदाजा लगा लीजिए, आपको ये नहीं कि अननेसेसरी इसको इधर दबा रहे हैं, मतलब ये एक डेडिकेटेड पार्ट है आपकी कार का। इसको आप ऐसा नहीं है कि बहुत रफ एंड टफ यूज करेंगे, जितना रफ एंड टफ करेंगे उतनी जल्दी ये खराब होगा। इसको एक आदत बना लीजिए, जितना रिक्वायर्ड है उतना ही आपको इसको प्रेस करना है। अननेसेसरी ना तो चलाते हैं इस पे ऐसे हाथ, कुछ लोग मैंने देखा आर्म रेस्ट पे हाथ रख लेते हैं और ऐसे करके इसको पकड़े रहते हैं। इस पे वाइब्रेशन नहीं रखनी है, इसको छोड़ देना है। मतलब आपने गियर चेंज कर दिया है, आपका गियर से काम हट गया, आप अपना स्टेयरिंग पे हाथ ले जाइए। स्टेयरिंग पे नहीं रखना चाह रहे हैं, लेकिन ऐसे नहीं कि ऐसे करके कार चला रहे हैं कि अभी तो चेंज करना पड़ेगा। हैबिट बना लीजिए कि इस पे हाथ कम से कम रखेंगे आप। अब जैसे ही आपको थर्ड गियर डालना है तो देखिए कायदा तो ये बनता है पहले ऊपर ले जाओ, ऊपर ले जाओ, फिर ऐसे करो, फिर ऐसे, लेकिन सेकंड और थर्ड गियर के बीच में मूवमेंट बहुत ईजी होता है। आप बस ऐसे करेंगे और ये आपका डल जाएगा। तो ये जानबूझ के ऐसा रखा गया है, कंपनीज जानती हैं कि आपको सेकंड और थर्ड गियर के बीच में मूवमेंट काफी होता है, इसलिए सेकंड को आप बहुत इजीली थर्ड में पहुंचा सकते हैं। फोर्थ गियर आपको डालना है, आप सीधे स्ट्रेट में पीछे ले आएंगे, आपको ऐसे पकड़ना है, ऐसे करना है, क्योंकि ये बहुत सिंपल होता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। डेफिनेटली यहाँ पे लोग बहुत गड़बड़ करते हैं जब वो फिफ्थ गियर डालते हैं। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी वो फोर्थ में होते हैं, चलाते कार में वो एकदम से ऐसे कर देते हैं आगे को, क्योंकि सेकंड से थर्ड ऐसे चले जाता है, ये फोर्थ से फिफ्थ में नहीं जाएगा, ये बेसिकली थर्ड ही गियर लग जाता है और एकदम से आपको एक जर्क लगता है, क्योंकि आप फोर्थ गियर से एकदम से थर्ड में स्विच करेंगे तो आपकी कार एकदम से एसेलरेट जो हो रही थी वो थोड़ा सा स्लो डाउन हो जाएगी। तो फ्रेंड ये आपको हमेशा ध्यान रखना है कि फोर्थ गियर के बाद जब आप फिफ्थ में डालेंगे तो इसको पहले न्यूट्रल में लाएंगे ऐसे करके और तब ऊपर लेके जाएंगे। तो ये एक हैबिट बना लीजिए।
घर पे कार को खड़ा करके ऑफ करके उसको क्लच दबा के इसकी प्रैक्टिस करिए। साथ में क्लच छोड़ना, हल्का सा ये चीज़ एक आइडिया बना लीजिए ताकि आपको ये दिक्कत नहीं आए कि मैं जब गियर चेंज कर रहा हूँ तो मुझे यही नहीं पता लग रहा मैं कौन से गियर में चल रहा हूँ। अब फ्रेंड बात करते हैं रिवर्स की। तो जिस कार में रिवर्स ऊपर की तरफ होता है उसमें या तो कोई बटन होता है जिसको क्लिक करके वो ऊपर करते हैं। अगर बैक साइड में आपका रिवर्स है, रिवर्स गियर ऐसा बनाया गया है ताकि आपको एकदम से ना डल जाए गलती से, तो आपको क्लच दबा के पूरा इसको ले जाके फिर पीछे लाना है। तो ये एक हैबिट बना लीजिए। कभी कभार क्या होता है, मोस्टली फर्स्ट गियर और जो आपका रिवर्स होता है यही अटकते हैं, तो लोगों को रिवर्स गियर में बहुत दिक्कत आती है। तो इस तरीके से आप हैबिट बना लीजिए कि घर पे प्रैक्टिस कर लीजिए कि वो कैसे अपना गियर चेंज करना है। अब आप देख सकते हैं मैं कितना जल्दी अपने सारे गियर इसमें यहाँ पे ऐसे डाल दूंगा। तो ये एक हैबिट बना लीजिए, ऐसे आपने फर्स्ट गियर डाला, बैक किया, ऐसे ऊपर ले गए, इधर लिया, तो ये आपने अपना हैबिट बना ली है। तो फ्रेंड अब ये आपका बेसिकली हो गया था कि आपको गियर कैसे चेंज करने हैं। अब आपको ध्यान रखना है कि ये जो बीच का स्प्रिंग वाला एरिया है, मतलब ये आपका न्यूट्रल में लाके आप छोड़ सकते हैं। अब मैं आगे देखूंगा तो मेरे को ये पता होना चाहिए कि मैं ऐसे करके फर्स्ट गियर डालूंगा तो मेरा फर्स्ट आ रहा है, बैक करना है तो सेकंड गियर डाला, ऐसे करके ऊपर गए थर्ड गियर डल रहा है, ये फोर्थ गियर है, इधर लेके ऊपर गए तो फिफ्थ गियर है। फ्रेंड्स इसको बाय हार्ट कर लीजिए, आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी कार चलाते में। जो मैंने ये तरीका बताया ऐसे करके डालेंगे तो आपके गियर कभी नहीं अटकेंगे। हाँ, आप ऐसे करेंगे आपको नहीं समझ में आया आप कहाँ तक ले गए, उसमें दिक्कत आती है जब आप किसी पैनिक सिचुएशन में होते हैं या आप टर्न ले रहे होते हैं और आपको गियर नहीं डलता है या आप बैक गियर कर रहे हैं क्योंकि आपने क्लच प्रॉपर दबाया नहीं है, आप इसको सही से पकड़े हुए नहीं है और आप उसको गियर डालने की कोशिश कर रहे हैं। तो नीचे बेसिकली क्या होता है, देखिए गियर जो सिस्टम है, गियर बॉक्स है, उसमें गरारी है। आपका ये जब मूवमेंट हो रहा है इसके बेसिस पे आपके नीचे जो गरारी में फिट होती है आपके गियर का जो बॉक्स है, तो वो जाएगा ही नहीं वहां पे। आप उसको अननेसेसरी ट्राई कर रहे होते हैं, एक तरीके से कह सकते हैं कि जोर दे रहे हैं जो जगह उसके लिए नहीं बनी है वहां पे उसको ले जाने के लिए, तो वो कहीं ना कहीं डेफिनेटली आपकी कार को भी हार्म करेगा और आपको भी पैनिक सिचुएशन बढ़ाएगा। तो फ्रेंड ये छोटा सा वीडियो था हमारा गियर कैसे चेंज करना है Perfectly. मैंने वर्ड इसलिए बोला था, जब आप इस तरीके से गियर चेंज करेंगे आपके गियर कभी अटकेंगे नहीं, आप कभी पैनिक सिचुएशन में अपनी गड़बड़ नहीं करेंगे। और अगर आप इस गियर नॉब को सही तरीके से Perfectly गियर शिफ्ट करेंगे तो आपका गियर बॉक्स है वो लाख लाख किलोमीटर तक उसको कोई दिक्कत नहीं आएगी। आपने देखा होगा टैक्सी वाले जो होते हैं, जो ज़्यादा कार चलाते हैं, वो लोग बहुत प्रॉपरली गियर शिफ्ट करते हैं ताकि उनको कभी दिक्कत ना आए। गियर बॉक्स का खर्चा एक काफ़ी बड़ा खर्चा होता है। क्लच प्लेट बेसिकली आपकी जा सकती है सत्तर अस्सी हज़ार किलोमीटर पर, लेकिन गियर बॉक्स आपको चेंज कराने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। तो फ्रेंड ये एक छोटा सा वीडियो था, आई होप आपको अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe करें। मैं proper gear shift gear up कैसे करना है मैं उसका भी एक वीडियो लेके आऊंगा, मैं आपको चैनल पे वो डालूंगा, तो प्लीज़ प्रेस बेल आइकन ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। Till that take care and good bye.